दोस्तों, अगर आपको अपने इंस्टाग्राम अकाउंट का password याद नहीं है, password पता नहीं है, तो आज का ये वीडियो आप सभी के लिए काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है, जरूरी है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने इंस्टाग्राम अकाउंट का password pata kar sakte ho, password आप कैसे देख सकते हो। क्योंकि आज भी लगभग 90% लोग ऐसे हैं जो इंस्टाग्राम यूज करते हैं, इंस्टाग्राम चलाते हैं, उनके फोन में इंस्टाग्राम अकाउंट लॉगिन है, बट उनको उनका password पता नहीं है, password याद नहीं है। तो दोस्तों इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखना। और आज के इस वीडियो में मैं आपको यह भी बताऊंगा कि कैसे आप password मैनेजर के अंदर अपने password को सेव कर सकते हो, क्योंकि काफी सारे लोग फोन के सेटिंग में जाकर password मैनेजर को ओपन करते हैं, वहां पर अपना password सर्च करते हैं, password देखते हैं, बट password मैनेजर के अंदर उनका password शो नहीं होता है। तो कैसे आप password मैनेजर के अंदर अपने password को सेव कर सकते हो, इस वीडियो में मैं आपको यह भी बताने वाला हूं। तो इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखना, वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अब चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों अब चलिए मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताता हूं कि कैसे आप अपने इंस्टाग्राम अकाउंट का password pata kar sakte ho, password आप कैसे देख सकते हो। ठीक है, आपको सबसे पहले इंस्टाग्राम ऐप को ओपन करना है। इसके बाद आपको प्रोफाइल पर टैप करना है। प्रोफाइल पर टैप करने के बाद आपको थ्री लाइन पर टैप करना है। इसके बाद आपको यहां पर एक ऑप्शन मिलेगा अकाउंट सेंटर, आपको इस पर टैप करना है। जब आप इस पर टैप करोगे आपको नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा password एंड सिक्योरिटी, आपको इस पर टैप करना है। आपको फर्स्ट नंबर पर एक ऑप्शन मिलेगा चेंज password, आपको इस पर टैप करना है। अब आपको इंस्टाग्राम अकाउंट पर टैप करना है। दोस्तों अब आपको यहां पर चेंज password का ऑप्शन शो हो जाएगा। ठीक है, आपको यहां पर तीन ऑप्शन मिलेगा, current password, new password, retype new password. ठीक है दोस्तों, आप यहां से अपने इंस्टाग्राम अकाउंट के password को चेंज कर सकते हो, बट यहां पर एक कंडीशन है, आपको करंट password डालना होगा। ठीक है, आपके इंस्टाग्राम अकाउंट का जो password है, जब तक आप यहां पर नहीं डालोगे आप अपना password चेंज नहीं कर सकते हो। ठीक है, अब बात आती है कि कैसे हम अपने इंस्टाग्राम अकाउंट का password pata kare. ठीक है, तो आपको अपने फ़ोन के सेटिंग को ओपन करना है। आपको फ़ोन के सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा गूगल, आपको इस पर टैप करना है। जब आप इस पर टैप करोगे आपको यहां पर एक ऑप्शन मिलेगा ऑटोफिल, आपको इस पर टैप करना है।
फर्स्ट नंबर पर आपको एक और ऑप्शन मिलेगा ऑटो फिल विद गूगल, आपको इस पर टैप करना है, ठीक है। नीचे आपको password का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर टैप करना है। अब दोस्तों आपको यहाँ पर Instagram का ऑप्शन शो हो जाएगा, आपको इस पर टैप करना है, ठीक है। अब आपको होम स्क्रीन का password डालना होगा। अगर आपने होम स्क्रीन पर password सेट कर रखा है तो आपको password डालना है, अगर आपने फिंगरप्रिंट लॉक लगा रखा है तो आपको फिंगर लगाना है, ठीक है। अब आपको यहाँ पर आपके Instagram का password शो हो जाएगा, आपको आई पर टैप करना है, ये जो password है आपको दिख जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह आप फ़ोन के सेटिंग में जाकर अपने Instagram अकाउंट का password देख सकते हो, password पता कर सकते हो। अब देखो काफ़ी सारे लोगों के साथ में ये प्रॉब्लम होगा कि वो लोग जब इस सेटिंग को ओपन करेंगे यहाँ पर उनका password शो नहीं होगा। आखिर यहाँ पर password दिखता कैसे है, password सेव कैसे होता है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जब आप क्रोम ब्राउजर के अंदर अपने Instagram को यूज करते हो, कभी आपने Instagram को क्रोम ब्राउजर के अंदर लॉगिन किया होगा, password को सेव किया होगा, तभी दोस्तों इसके अंदर आपको आपका password शो होगा, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूं कि कैसे password सेव होता है। हम यहां से अपने password को डिलीट कर देते हैं, ठीक है। हमने password मैनेजर के अंदर से Instagram के password को डिलीट कर दिया, ठीक है। यहां पर password आता कैसे है? जब हम क्रोम ब्राउजर के अंदर Instagram को यूज करते हैं, Instagram के password को सेव करते हैं, तब जाकर हमारा password password मैनेजर के अंदर सेव होता है, ठीक है। तो दोस्तों हमने Instagram डॉट कॉम को ओपन कर लिया है। अब हम अपने अकाउंट को लॉगिन करते हैं। तो दोस्तों मैंने अपने अकाउंट को लॉगिन कर दिया, ठीक है। अब आप देखोगे तो यहाँ पर एक सेव का ऑप्शन आएगा, ठीक है। जब हम सेव पर टैप करेंगे हमारा जो password है वो password मैनेजर के अंदर सेव हो जाता है, ठीक है। काफ़ी सारे लोग ये काम नहीं करते हैं, जिस वजह से उनका जो password है वो सेव नहीं होता है, ठीक है। तो हमारा जो Instagram है वो क्रोम ब्राउजर के अंदर लॉगिन हो चुका है, ठीक है। और हमारा password password मैनेजर के अंदर सेव हो चुका है, सेटिंग के अंदर फिर से सेव हो गया है। मैं आपको दिखा देता हूं, आप यहां पर देख सकते हो हमारा जो password है वो फिर से password मैनेजर के अंदर सेव हो चुका है। तो दोस्तों इस तरह password मैनेजर के अंदर हमारे password सेव होते हैं, ठीक है। जब आप क्रोम ब्राउजर को ओपन करके Instagram को लॉगिन करते हो, password को सेव करते हो, या फेसबुक को लॉगिन करके फेसबुक password को सेव करते हो, तभी दोस्तों यहाँ पर हमारे जो password होते हैं वो सेव होते हैं, ठीक है। अब बात आती है कि अगर हमारा password यहाँ पर सेव नहीं है और हमें पता भी नहीं है तो कैसे हम अपने Instagram के password को पता करेंगे, कैसे अपने password के बारे में जानेंगे, ठीक है।
तो दोस्तों इसका एक सिंपल सा रास्ता है, तरीका है फॉरगेट password, ठीक है। आप अपने password को फॉरगेट कर सकते हो। कैसे कर सकते हो? आपको इंस्टाग्राम ऐप को ओपन करना है, सेम उसी ऑप्शन को ओपन करना है, ठीक है। आपको इंस्टाग्राम को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको प्रोफाइल पर टैप करना है, थ्री लाइन पर टैप करना है, अकाउंट सेंटर पर टैप करना है। इसके बाद नीचे स्क्रॉल करना है, आपको ऑप्शन मिलेगा password एंड सिक्योरिटी, आपको इस पर टैप करना है, ठीक है। यहाँ पर चेंज password का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर टैप करना है। अपने Instagram id पर टैप करना है। अब आपको यहाँ पर चेंज password का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। करंट password हमें पता नहीं है तो हम password को चेंज नहीं कर सकते। तो दोस्तों आखिरी रास्ता बचता है फॉरगेट password का, ठीक है। आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा फॉरगेट योर password, आपको इस पर टैप करना है। जब आप इस पर टैप करोगे आपके जीमेल अकाउंट पर एक मेल जाएगा, ठीक है। आपको जीमेल को ओपन करना है, आपको जीमेल को ओपन करना है, ठीक है। जीमेल को ओपन करना है। अब आप यहां पर देख सकते हो इंस्टाग्राम के तरफ से एक मेल आ चुका है password को रीसेट करने का, ठीक है। आपको इस पर टैप करना है। अब आपको यहां पर एक ऑप्शन मिलेगा रीसेट password, आपको इस पर टैप करना है, ठीक है। अब आपको इंस्टाग्राम ऐप को सेलेक्ट करना है। अब आपको यहां पर ऑप्शन मिल जाएगा नया password क्रिएट करने का, ठीक है। आपको यहां पर अपना नया password डालना है, password को कंफर्म करना है, ठीक है। इसके बाद आपको रीसेट password पर टैप करना है, आपका जो नया password है वो क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह आप फॉरगेट password करके अपने Instagram password को चेंज कर सकते हो, password को रीसेट कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा और कोई भी रास्ता नहीं है। आप यहां पर देख सकते हो हमने अपना करंट password नहीं डाला है, इसके बाद भी हमें न्यू password क्रिएट करने का ऑप्शन मिल गया है, ठीक है। तो इस तरह आप अपने इंस्टाग्राम अकाउंट का password चेंज कर सकते हो, पता कर सकते हो, देख सकते हो, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियोस बनाता रहता हूँ। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।